Hello students, I am Naveen. स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ क्लास नाइन चैप्टर ट्रायंगल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सम में हमें दिया है in triangle ABC the sides AB and AC are produced to point P and Q respectively. तो देखिए यहाँ पर एक ट्रायंगल है ए बी सी और इसमें ए बी साइड और ए सी साइड को आगे तक प्रोड्यूस किया गया है। ए बी को प्रोड्यूस किया गया पी तक आगे और ए सी को प्रोड्यूस किया गया आगे क्यू तक। अब कह रहे हैं if the bisector of angle PBC and QCB meet at point O. तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि PBC, देखिए PBC ये वाला जो एंगल है और QCB मतलब ये वाला जो एंगल है, इन दोनों के जो bisector है, bisector इसके BO, इसका BO हो गया, PBC का BO हो गया और QCB का CO हो गया, ये दोनों bisector जो है point O पर मीट कर रहे हैं। And angle A equal to fifty degree, तो यहाँ पर ये एंगल ए जो है वो 50 डिग्री है। तो हमें निकालना है कि BOC कितना होगा। यहाँ पर एंगल BOC मतलब ये वाला एंगल कितना होगा, हमें यहाँ पर ये फाइंड आउट करना है। वैसे आपको मैं बता दूं कि इस तरह का क्वेश्चन जो है वो मैंने सेवन्थ क्लास की प्राइवेट बुक्स में भी देखा है, जैसे प्राची की बुक हो गई। तो ये सेवन्थ, एट्थ और नाइन्थ तीनों के लिए ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एक्स्ट्रा क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। अब देखिए जैसा कि हमें मालूम है कि BO जो है bisector है PBC का, ठीक है, तो इसलिए bisector है तो मतलब ये वाले दोनों जो एंगल जो हैं वो बराबर होंगे, तो इसको मैं एंगल वन मान लेता हूँ। उसी तरह से QCB इसका bisector यहाँ CO है, तो ये एंगल इसको मैं टू मान लेता हूँ, तो ये वाला भी एंगल टू होगा। तो इस तरह से QCO भी टू रहेगा और OCB भी टू रहेगा, और यहाँ पर PBO वन रहेगा और OBC भी वन रहेगा। अब यहाँ पर हम देखें तो ABC और CBP ये पूरा मिला के लीनियर पेयर बन रहा है। देखिए इस तरह से ये लीनियर पेयर है यहाँ देखें तो, ठीक है। उसी तरह से यहाँ भी लीनियर पेयर बन रहा है ए सी बी और बी सी क्यू। तो इसका हम यूज करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि since angle A B C and angle C B P form linear pair. तो देखिए मैंने यहाँ पर लिख दिया है कि एंगल ए बी सी यानी कि ये और सी बी पी यानी कि ये पूरा लीनियर पेयर फॉर्म कर रहा है, यानी कि वन एटी डिग्री है। तो इसलिए मैं यहाँ लिख सकता हूँ कि angle A B C plus angle C B P ये दोनों जो हैं मिलाकर एंगल वन एटी डिग्री के होंगे। अगर एंगल ए बी सी को मैं यहाँ पर एंगल बी यूज़ कर रहा हूँ, इसको मैं एंगल बी यूज़ कर रहा हूँ इतने को, ठीक है, और सी बी पी, अब तो यहाँ पर एंगल सी बी पी जो है इसमें यहाँ पर एंगल वन एंगल वन यहाँ दोनों यहाँ इक्वल होंगे, तो इसलिए मैं इसको लिख सकता हूँ टू एंगल वन।
मिलाकर होगा 180 डिग्री। अब यहाँ पर हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो यहाँ पर two angle one is equal to one eighty minus angle B, ये जो एंगल बी था उधर प्लस का था तो इधर माइनस का हो गया, और ये टू अपॉन में चला जाएगा एंगल वन निकालने के लिए, तो one eighty minus angle B upon में टू। अब देखिए जैसा कि हम जानते हैं कि अगर A minus B upon C हो तो ए के नीचे भी सी माना जाएगा, माइनस बी के नीचे भी सी माना जाएगा। तो इसीलिए हम इसको सॉल्व करें तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि जो एंगल वन है वो वन एट्टी अपॉन टू होगा तो ये हो जाएगा नाइन्टी डिग्री, और इसको हम सॉल्व भी नहीं कर पाएंगे तो हम इसको लिख सकते हैं one upon two angle B. यहाँ पर ये हमारी हो जाती है इक्वेशन फर्स्ट, इसको मैं फर्स्ट इक्वेशन मान लेता हूँ। इसी तरीके से जैसे मैंने यहाँ पर किया है अभी, इसी तरह से मैं इस साइड भी करूँगा। तो यहाँ पर लिखूंगा angle A C B plus B C Q, ये मिलाकर वन एटी डिग्री होगा। तो मैं इसे लिख लेता हूँ पहले। देखिए मैंने लिख लिया है कि since angle A C B, A C B और क्यू सी बी ये दोनों लीनियर पेयर फॉर्म कर रहे हैं, तो इसलिए मैं लिख सकता हूँ कि angle A C B plus angle Q C B मिलाकर होंगे वन एटी डिग्री के इक्वल। अब ए सी बी को मैं एंगल सी लिख लेता हूँ क्योंकि ये एंगल सी है, और क्यू सी बी को मैं लिख सकता हूँ, यहाँ पे देखिए ये दोनों ही एंगल इक्वल हैं और एंगल टू माना हुआ है इनको, तो मैं लिख सकता हूँ इसको two angle two equal to one eighty degree. अब यहाँ पर ऊपर की तरह सॉल्व करेंगे इसको हम, तो पहले हम लिख लेते हैं कि two angle two is equal to one eighty minus angle C, ये जो एंगल सी था ये राइट हैंड साइड में शिफ्ट हुआ, माइनस का हो गया। अब ये जो टू है ये अपॉन में आ जाएगा, तो angle two equal to one eighty minus angle C upon में टू। उसी तरीके से ये भी दोनों से हम डिवाइड कर लेते हैं, इसको इस तरह से लिखेंगे कि angle two is equal to, अब देखिए यहाँ पर वन एट्टी अपॉन में two minus angle C upon में टू, इस तरह से, तो ये कट के नाइन्टी हो गया। तो इसी तरह से हमें लिखेंगे ninety minus one upon two angle C. तो ये हमारी हो जाती है इक्वेशन सेकेंड। बिल्कुल ऊपर वाले की तरह हमने सॉल्व किया इसको। अब देखिए यहाँ पर हमारी दो इक्वेशन बन चुकी है, इक्वेशन वन और इक्वेशन सेकंड। अब हम आगे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, तो इसलिए मैंने यहाँ पर नीचे फिगर बना ली है इसकी, ठीक है, क्योंकि इसमें हमें ट्रायंगल BOC का यूज़ करना है, तो हमें फिगर जब दिखेगी तो हम अच्छे से इसको समझ पाएंगे। तो अब हम बात करेंगे ट्रायंगल BOC की। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ कि in triangle BOC we have, हमारे पास इसमें क्या क्या चीज़ें हैं अगर हम देखें तो एंगल वन, एंगल टू और एंगल BOC तीनों मिलाकर जो है वन एटी डिग्री होंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि एंगल वन यानी कि ये वाला एंगल, एंगल टू ये वाला angle plus angle BOC, ये तीनों मिलाकर हैं वन एटी डिग्री, और इसका रीज़न होगा एंगल सम प्रॉपर्टी।
अब देखिए यहाँ पर एंगल वन जो लिखा है उसकी जगह पर मैं जो एंगल वन हमारा आया था, देखिए यहाँ इक्वेशन हमने बनाई थी एंगल वन की, ये रही हमारी equation, angle one equal to ninety minus one upon two angle B, इसका यूज़ करेंगे। ठीक है, तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ कि एंगल वन जो है हमारा बराबर है ninety minus one upon two angle B. अब यहाँ एंगल टू देखें तो एंगल टू देखिए ये रहा, एंगल टू जो है इक्वल है ninety minus one upon two angle C, तो यहाँ पर इसको लिख लेते हैं हम ninety minus one upon two angle C plus angle B O C, वो यहाँ से आ गया, इज इक्वल टू ये वन एटी डिग्री के इक्वल है। अब यहाँ पर देखें तो नाइन्टी प्लस नाइन्टी इसको हम ऐड कर लेते हैं तो ये हमारा आ जाएगा वन एटी डिग्री। अब यहाँ पर minus one upon two angle B, फिर यहाँ पर minus one upon two angle C plus angle B O C equal to one eighty degree. अब यहाँ पर हम देखें तो ये वन एटी डिग्री और ये वन एटी डिग्री आपस में जो है कैंसिल हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर वन अपॉन टू माइनस का ये हम कॉमन ले लेते हैं, तो माइनस वन अपॉन टू यहाँ पर होगा angle B plus angle C bracket में। अब ये जो बी ओ सी है इसको हम राइट में शिफ्ट कर लेंगे, तो राइट में शिफ्ट हो जाएगा तो हो जाएगा माइनस एंगल बी ओ सी। अब यहाँ देखें तो इस माइनस से ये माइनस जो है वो कैंसिल हो जाता है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि वन अपॉन टू। अब यहाँ पर हमें थोड़ा सा ध्यान ये रखना है, देखिए हम इसको ना आ, किसी और तरीके से लिखेंगे, बी प्लस सी नहीं लिखेंगे यहाँ पर, तो बी प्लस सी को हम किसी और तरीके से कैसे लिख सकते हैं। तो अगर हम यहाँ ट्रायंगल पे ध्यान दें तो बी और सी हमारा ये वाला, ये वाला एंगल बी है और ये वाला हमारा एंगल सी है। ठीक है, तो अगर 180 डिग्री में से एंगल ए को लेस कर दिया जाए, ठीक है, तो कौन सा एंगल बचेंगे, ये दोनों एंगल बचेंगे ना। अगर क्योंकि ट्रायंगल के तीनों एंगल का जो सम होता है वो होता है 180 डिग्री, तो 180 डिग्री में से अगर एंगल ए को लेस कर दिया जाए तो हमारे पास कौन से एंगल बचेंगे, ये वाला एंगल बी यानी कि ए बी सी और ए सी बी, ये दोनों एंगल बचेंगे। तो मैं angle B plus angle C की जगह पर मैं यहाँ लिखूंगा कि 180 डिग्री माइनस एंगल ए, अब ये इक्वल होगा एंगल बी ओ सी के। अब आप कहोगे कि भाई हमने यहाँ पर 180 डिग्री माइनस एंगल ए क्यों लिखा, क्योंकि क्वेश्चन में हमें एंगल ए की वैल्यू गिवन है। देखिए यहाँ पर एंगल ए जो है मुझे 50 डिग्री दिया हुआ है, तो मैं उसको यूज़ कर सकता हूँ यहाँ पर, इसलिए मैंने इसको इस तरह से लिखा। तो मैथ्स में हमें इस तरह से ही करना पड़ता है क्वेश्चंस को मैनिपुलेट। तो यहाँ पर देखिए अब मैं एंगल ए को पुट कर लेता हूँ, तो वन अपॉइंट टू यहाँ ब्रैकेट में वन एट्टी माइनस फिफ्टी ये लिखेंगे equal to angle B O C. अब यहाँ पर इसको इसमें से लेस कर लेते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा वन थर्टी और upon two angle B O C. तो जब हम इसको कट करते हैं तो ये चला जाता है सिक्सटी फाइव पे, तो यानी कि एंगल बी ओ सी जो है हमारा सिक्सटी फाइव डिग्री है, मतलब ये एंगल जो है हमारा यहाँ सिक्सटी फाइव डिग्री के इक्वल है। और यही हमसे पूछा गया था कि एंगल बी ओ सी कितने डिग्री होगा, तो हम कहेंगे एंगल बी ओ सी जो है वो सिक्सटी फाइव डिग्री होगा। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। इसी तरह के बहुत से क्वेश्चन क्लास नाइन्थ के लिए पहले से ही अपलोड हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए सम के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।